जब मदीने से चला का फिला कर वो बला ले चलो बाबा मुझे ले चलो बाबा था ये सुगरा के लबो पर नोहा ले चलो बाबा मुझे ले चलो बाबा अपने हम राह सुये कर वो बला ले चलो बाबा मुझे ले चलो बाबा आपकी याद में रो रो के में मर जाओंगी माबा अक्बर की कसम चैन नहीं पाऊंगी मेरी सासों का बरोसा न रहा ले चलो बाबा मुझे ले चलो बाबा अपने हमरा हसुए कर वो बला का फेले वाले को पानी भी पिलाऊंगी में अपनी आगोश में असगर को सुलाऊंगी में बाबा ये आप उसे वादा है मेरा ले चलो बाबा मुझे ले चलो बाबा अपने हमरा हसुए कर वो बला ले चलो बाबा मुझे ले चलो बाबा मेरे कानू में जो आवाज अजा आएगी मेरे अकबर की मुझे याद बहुत आएगी भाई की याद न बन जा कर दा ले चलो बाबा मुझे ले चलो बाबा कैसे अकबर के बिनाईद गुजारूगी में कभी तुमको कभी अमो को पुकारूगी में जब कोई पास न होगा बाबा मुझे ले चलो बाबा अपने हम राह सुएकर बबला ले चलो बाबा मुझे ले चलो बाबा दुप वर गरमा हवा होगी सफर में देखो अपने आचल में छुपा लूगी अलियस गर को यू ना असगर को करो मुझे से जुदा ले चलो बाबा मुझे ले चलो बाबा अपने हमरा हसुए कर बोगला ले चलो बाबा मुझे ले चलो ख़ब एकबर की उरूसी के बहुत देखे थे खाको हो जाएंगे ऐ ले बाबा सबर माँग मेरे दिल यही सोच के रोता मेरा ले चलो बाबा अपने हमरा हसुए कर भोगला ले चलो बाबा मुझे ले चलो बाबा चचा अपास सकीना फुपियो जैनब से आखरी बार मिला दो मुझे बाबा सब से फिर ये बीमार नहीं देगी सदा ले चलो बाबा अपने हम राह सुए कर वो भाइया आभी को दूआ रोज पृिलाऊंगी में उनकी राहों में निगाहों को बिचाऊंगी में तुम का निजों की तरह बेहरे खुदा ले चलो बाबा मुझे अच्छा में मिल में मुझे तुम ना बिठाना बाबा तुम मुझे राह में पैदल ही चलाना बाबा ना करूगी में शिकायत ना गिला ले चलाबा अपने हम राह सुए मैंने माना के नहीं नाम मेरा मेहजर में बाबा इतना तो बता दो के अकेले घर में जिन्दा रह पाएगी सुगरा तनहा ले चलो बाबा मुझे जब कभी हो के मदीने से हवा आती है आज भी मजहर औ इरफा ये सदा आती है अपने हम राह सुए कर बो बला ले चलो बाबा मुझे ले चलो बाबा थाए सुगरा के लबो पर नौहा ले चलो बाबा अदे हुआ अदे हुआ ये सुगरा के भरे घर ने बतनी छोड दिया हाए सुगरा के भरे घर ने बतनी छोड दिया जिसमी पर कभी रहते थे रसूल सकीले इसमें पहा ले गई बच्चिपन में हसन और हुसें उसमदीने के मुकदर ने बतनी छोड दिया हाए सुगरा के भरे घर ने बतनी छोड दिया अफिताओं में भी आवासे भूगाने लगी जिसके जाने से बहारों में कीदा आने लगी कौन है से गुले दने बतन छोड दिया हाए सुगरा के बरे घर ने बतन छोड दिया जाके इस शेहर में सब कौन है आने वाला रोने के शाम और शहर ले गया जाने वाला याने हम शकले पयांबर ने वतन छोड दिया हाए सुगरा के बरे घर ने वतन छोड दिया कौन है किसे के सहारे पे जिये की सुगरा अब किसे प्यारे करे किसे को जुलाए जुला जे महीने के बरादने वतन छोड दिया हाए सुगरा के बरे घर ने वतन छोड दिया चाहती थी के बहन भाई को बादे से फादेमा सुक्रा ने किटली ता बना दी के अली एकपर ने सहरा बादे चाहती थी के बहन भाई को बादे सेहरा उसका अरबान ता भाई को बना ए दूला इससे पहले रोजिया शूर वो सैनभी को बुला ना बोला दस्ते गुरिबत के मदद के लिए आना मौला या अलिया की दुखतर ने वतन छोड़ दिया आए सुगिरा के भरे घर ने वतनी छोड़ दिया कामाएगी न सुगिरा की दुआए जिसके रो न पाएगी जना से पे भी मा है जिसके लीजिये अपा से दिलावर ने वतनी छोड़ दिया आए सुगिरा के भरे घर ने वतनी छोड़ दिया जुल्म से जिसको वतन जाने की बहलत न मिली खा गई बाली सकीना को गरी बुल वतनी दुक्तरे सिबते पयांबर ने वतनी छोड़ दिया हाए सुगिरा के भरे घर ने वतनी छोड़ दिया जुल्म से चेन से रहने न दिया जिसको कली कत्राई आपी पयासर न हुआ जिसको कली प्यासी से समंदर ने वतन छोड़ दिया हाए सुगिरा के भरे घर ने वतनी छोड़ दिया हाए सुथ कुल्मदर करनाünde पुल्म जो ब benz हमान जोड़ दिया जित जानी किएकड्याद कहिना,ा। हुगी कितो हम चाहा ह् पेज़ा दोगी किüyorsun। Q. ले जैने कहिना ऌगा था। प्रिष्टिकर लगा तो अंस जब दद कर दो ताइट में ही औराइग है पापा गड़ी पर तुम्हें चाओ बड़ी तुम्हें चाओ बड़ी तुम्हें चाओ बड़ी खजरते फातिमत जहरा सलवातु लालेह के खुशनोदी के लिए बुलंतरी नारे सलवात लाह मॉह मूझा जाली मॉम्हें बड़ी तुम्हें चाओ बड़ी तुम्हें चाओ le flowingि मॉह बड़ाय सलवात 그러eremosPlus के लिए नारे सलवातु लाह मॉह मॉझा चाओ बड़ी तुम्हें तुम्हें चाओ बड़ाय सलवातु भाह अजया तेहा आओज बिल्लाहि मन श्याइटान रर्जीम बिस्म ल्लाहि रर्रह्मान रर्रहीम अल्हम्द लिल्लाहि रबिलालमी अस्सलात वस्सलाम अला अश्रफ लंबियाई वल्मुर्सलीन सय्यदना वनभीना वश्यदना वमुलाना बिल्कासिम मुम्माद अल्हमा स्वेडना व्काम अज्वालि मुहम्मद रजीम वा आलिह तेयबीन ताहिरीन अल्मासूमीन अल्मज्लूमीन वला नदू लोह अला कौम जालमीन अम्मा बात फक्द काल अल्लाहु तालब तबारिका फी किताबहिल मुबीन वहुआ अस्दकु सादकीन वा कौल उलहख बिस्मिल्लाहिर्रह्मानिर्रहीम वला सलोकम लेह अजिरन ललमवदता फीलकुदा सलवाद पढ़िबर मुछम्मद वालि मुछम्मद पुरान मजीद की मश्यूर और मारूफ आये मबारिका कि जिसको अपना उन्माने गुफ्तगू खरार दिया जिसमें परवर्दिगार आलम ये इरिशाद फर्मा रहा है कि मेरे हबीब इनसे कह दीजिए कि हम अज्रर रसालत और कुछ नहीं चाहते सिवाहि इसके कि मेरे अकुर्बास से मवद्दद करें एज़ान गिरामी दीन इसलाम की तबलीव के लिए रसूल इसलाम ने जो खुर्बानिया दी हैं रसूल इसलाम ने जो तकलीफें उठाई हैं रसूल इसलाम ने जो मसीबतें बरदाश की हैं उसकी उजरत तो बनती है आप देखें कि दुनिया में अगर हम एक पांच रुपए की चीज लेने के लिए भी जाए ना दुकान के उपर एक हमारी तो बात छोड़े हमारा बच्चा भी जाता है ना दुकान पे तो पहले वो पैसा लेता है यानि उसे भी मालूम है के पांच रुपए की एक चॉकलेट भी मुफ्त में नहीं मिलेगी हमें पेड़ करना होगा हमें खीमत देनी होगी मुफ्त में नहीं मिलेगा और आज वो इसलाम के जो हमारा दीन है अलहम्द लिल्लाह के हम मुसल्मान है आज इतने लाकों करूडों मसल्मान के जो सकून और चैन की सांसे ले रहे हैं जो अपने आप को बड़ी शान से कह रहे हैं के मसल्मान है अजीजान इ gagरामी मुझे समझ में नही आता के जो बात चोटे चोटे बच्चों को समझ में आती है वो उनको समझ में क्यों नहीं आती कि ये इसलाम मुफ्त में नहीं मिलेगा पेगंबर इसलाम ने जो तबलीख की है जो तकलीफें उठाई है खुरान कह रहा है कि मेरे हबीब उनसे कहिए कि उसकी अजरत ये है कि आपके अखरुबा से मवद्द करें सलवात पढ़ें बर मुहम्मद वाले मुहम्मद करें अज़ाने कि रामी इस आयत की रोशनी में अगर देखें तो गोया हर मुसल्मान पर ये वाजिब है कि वो अजर रिसालत अदा करें कोई ऐसा कि जिसने अपने आपको मुसल्मान कहा कोई ऐसा कि जिसने दाइरा इसलाम में खदम रखा कोई ऐसा कि जिसने खिला इसलाम में पनाह ली है यानि कोई भी जो अपने आपको मुसल्मान होने का दावा करता है उसके उपर ये वाजिब है कि वो मुद्द करे उसके उपर ये वाजिब है कि वो अल्लह के रसूल के अक्रुबा से मवद्द करे मैं कहूँ है मेरे परवर्दिगार तूने तो वाजब खरार दिया ना हर मुसल्मान पर वाजब है लेकिन मैं कहूँ है मेरे परवर्दिगार अगर तू वाजब ना भी करता तो इनका किरदार ऐसा था कि खुद बखुद मुहबत हो जाती थी इनका किरदार ऐसा था ना कि जो एक दफ़ा इन से मिलता था उसके दिल में इनका इश्क पैदा हो जाता था इनका किरदार ऐसा था कि जो एक बार इनके दर पे आ जाए वो कभी इन से दूर नहीं जाना चाहता था इनका किरदार ऐसा था जो इनके घर का गुलाम बन जाए उसे आजादी से नफरत हो जाती थी अज़न इगरामी गुलाम ये वो लफ़ है जिस लफ़ से ही पस्ती जलकती है लफ़ गुलामी किसी का गुलाम होना मैं समझती हूँ कि आज के जमाने में अगर किसी को दो गाली दे देना तो शायद वो बरदाश कर ले लेकिन अगर किसी से ये कह दें कि आज कल तो आप उनकी गुलामी में हैं आज कल तो आप बड़े उनके आगे पीछे दिखाई देती हैं किसी भी बड़ी शफियत का नाम लेकर आप तो गोया उनकी गुलाम हो रही है यानि जो ये गुलामी का ताना है ये इनसान की गहरत के उपर एक ताजियाना है ये इन्सान की गेरत के उपर एक तमाच, इन्सान कुछ भी बरदाश्ट कर सकता है, गुलामी बरदाश्ट नहीं कर सकता लेकिन अजीनाने के लामे ये भी जहन में रहे कि ये दुनिया की गुलामी है जिसमें जिल्लत है एहल बैत की गुलामी वो है जिसमें इज्जत है सलवाद पर ये पर महम्मद वाले महम्मद पर करद पर ये झाले महम्मद पर ये पर ये लाद की गुलामी है सलवाद पर ये लेकिन पर ये लेकिद। दुनिया की गुलामी में जिल्लत है एले बैत की गुलामी में इज्जत है यह यूं कहूं कि यह वो दर्वाजा है कि जो इस दर्वाजे पर जितना जुकता चला जाता है खुदा उसे उतना बुलंद करता चला जाता है और जो इस दरवाजे पर अकर कर आएगा गुरूर में आएगा परवर्दिगार आलम उसे जलील औ गुस्वा करता है यह दरवाजा तो वो है कि अगर मलत भी आ रहा है तो मलत बनके नहीं खादू बनके आ रहा है वे वर अलावाद पर येवरा आर वाले मुवड़ारा पूर्जों इनके दर के गुलामी में वो मज़ा है कि जो शाहूं की शाही में नहीं है जनाब फिज्या का किरदार बताता है हबश की शहजादी थी, हबश की मलका थी कोई आम औरत नहीं थी लेकिन उस शाही को ठोका मार कर फातिमा की गुलामी में मज़ा है इनकी गुलामी में वो मज़ा चाह मुझे बताएं गुलाम के लिए सबसे खुशी का दिन क्या होता है गुलाम के लिए सबसे खुशी का दिन ये है कि जिस दिन उसे आजाद कर दिया जाए जिस दिन उसे छोड़ दिया जाए लेकिन खुदा जाने एले बैत की चौकट में क्या मज़ा है कि जो इनके दर का गुलाम हो जाता था उसे तो आजादी से नफरत हो जाती थी वो आजाद होना ही नहीं चाहता था तारीख में वाकिया मौजूद है कि एक दफ़ा मौला काइनात सफर कर रहे हैं तमाम मौला के चाने वाले भी हैं कि एक शेख्स ने एक रोटी का सवाल कर दिया जनाब खंबर ने कहा मौला ये रोटी माग रहा है मौला ने कहा दे दो जनाबर खंबर ने कहा मौला रोटियां जो हैं वो गठर में हैं मौला ने कहा गठर समेथ दे दो कहा मौला गठर उट पर है मौला ने कहा उट समेथ दे दो कहा मौला उट खतार में है लाइन में है मौला ने कहा खतार समेथ दे दो तो ये जो सुना तो खंबर देना तो छो घबरा के दूर हट गए मैं कहूं जनाब खंबर आप दूर क्यों हट गए का इसलिए चुकि इस वक्त अली की दरिया सखावत जोश में है जो एक रोटी के बदले उटों की पूरी खतार दे रहा हो तो मैंने का वो तो ठीक है आप क्यों हट गए का इसलिए चुकि उटों की महारे मेरे हाथ में बस अब आखरी यही बचा था कि अगर मैं यह कह देता कि मौला महार मेरे हाथ में है तो अली यह ना कह देते हैं खंबर समयत ले जाओ तो सलमात पर यहार महम्मद वाले महम्मद कर देतने का क्यों यह रोग पाला है सब के सब बिखारी है कौन देने वाला है कौने माद उटों की देरे जो गतार ले खंब दम हरी अली कुकर हर कदम हरी अली कुकर نाले हऑ्दि याली याली। आnd छेला आम की सत मिली है मुझकों वाली के नाम से वे शाख बेश्रक लेकों को ने कल मिला अलस्सके हयात मिली अलिक अगर मिला तो सारी काई आदी हर मुनाफिक की आँखों में काटों की तरह चूबते रहेंगे हम हैदरी थे हैदरी है हैदरी रहेंगे हम तोरे हैदरी या अलिक अज़ाने की रामी मैं कहूँ है जनाब खंबर मैं तो कहती हूँ कि ये तो आपने महारे पकड़ी की तो बड़ा एक गोल्डन चांस था आज़ादी का अलिकी सखावत तो ऐसे ही जोशमें थी आप भी उसी बहाने आज़ाद हो जाते बलके मैं तो कहती हूँ कि अगर आपने पकड़ी ना होती ना दूर भी होते तो आके पकड़ लेते शायद मुझे छुटकारा मिल जाए शायद मुझे आज़ादी मिल जाए तो अजब नहीं कि खंबर आवाज दे कि वो दुनिया की गुलामी है कि जिसमें इनसान फरार चाहता है अली की गुलामी तो वो है कि जिससे बड़ा शर्फ काइनात में कोई नहीं कि मैं गुलाम अली इबन अभी तालिब हूँ सलवात पढ़िये बर मुहम्मद वाले मुहम्मद पर और रिज़ान इक रामी जो इनके दर का गुलाम होता था ना उसे आज़ादी से नफरत हो जाती थी इसकी वज़ा है इसकी वज़ा ये है कि अली ने अपने गुलामों को कभी गुलाम समझा ही नहीं अली ने अपने गुलामों को मिसले ऑुलाद पाला है गुलाम नहीं समझा गुलाम नहीं समझा और इसकी दलील मौजूद है वो मौका मौद है कि यही जनाब खंबर हैं और जब मौला अली बाजार में लिक गए है जनाब खंबर को लेकर और दो कुर्टे लिए दो कपड़े लिए दो ड्रेस खरीदे एक अच्छा अच्छी कॉलिटी का और एक थोड़ा मामूली कॉलिटी का थोड़ा लो कॉलिटी का अज़ान गिरामी आपर सब मौजूद हैं मुझे बताएं कि बाप का किरदार क्या होता है इस वक्त आप किसी भी उमर पर हों लेकिन सबसे पहले तो हम बेटी थे और मैं समझती हूँ कि एक औरत के लिए बली वो शोहर आजाएं बेटे आजाएं लेकिन जो एक आइडियल होता है ना एक मर्द की सूरत में वो उसका बाप होता है जिन्दगी में लाग चाहे जितने मर्द आते रहें लेकिन जो बाप जो एक हीरो है जो एक आइडियल है वो बाप है मैं तो अक्सर औरतों को देखती हूँ कि वो अपने बच्चों से कहती है कि तुम्हारा बाप क्या करेगा जो मेरा बाप करता था यानि वड़ा मान होता है बेटियों को बाप के उपर तो आप सबने भी बाप की महबबत को महसूस किया होगा किसी ना किसी दोर में और अभी अपने शोहर की महबबत को महसूस कर रही है अपने बच्चों के लिए बाप का किरदार क्या होता है जब बाप बाजार में जाए ना अपने लिए नहीं लेता कुछ उलाद के लिए तुम ले लो उलाद जो यह वो मेंगा 20-25 हजार का मुबाईल जेब में डाले गूम रही होती है और बाप के पास वही 6-7 हजार का पुराना असा डबाई असा मुबाईल दिखाई देता है यہानि यह बाप का किरदार है के वो अपनी आउलाद को बेस्ट डेता है अपने में कमी हो जाए अपने में कसर हो जाए लेकिन उलाद के लिए बेहतर से बेहतर चीज तलाश करता है ये बात आगी है जरा साथ तो मैं इस बात को कहना चाहूंगी आप इसको ब्रैकट में समझें मैं सिलसला शुरू करूंगी लेकिन इस बात को भी सुनती चलें एक दफा मैं एक आर्टिकल पढ़ लई थी खुर्बानियों का इहसास होता है ना मां के लिए बच्चे बड़े हसास होते है कि मेरी मां ने बड़ी खुर्बानी उठाई है मेरी मां ने बड़ी तकलीफ उठाई मेरी मां ने बड़ा बहुत दुख देखा ये किया वो किया उतना बात का नहीं होता एक हकी hazard है अव्लाध जो है उसके लिए दिल में मा के लिए बहुत जादा आहसास होता एकूलाध का दिल उतना बाप के लिए नहीं होता इसकी की वज़ा क्या है इसकी वज़ा ये उस राइटर ने लिखा था उस आर्टिकल में उसकी वज़ा ये है कि जो मा की खिदमतों का दाइरा है न वो महदूद होता है मा भी घर के अंदर बच्चा भी घर के अंदर बच्चा दिन बदिन बहर आए मा को घर के अंदर चार दिवारी में देख रहा है यानि वो देख रहा है कि मेरी मा कितनी महनत कर रही है वो देख रहा है मेरी माँ कितनी तकलीफ उठा रही है माँ के पेशानी पे आने वाला पसीना वो देख रहा है ओलाद माँ को देख रही होती लेकिन उसे अंदाजा ही नहीं होता कि उसकी बखा के लिए बाहर जाकर उसका बाद कितनी महनत करता है एक माड की खुर्बानियां ओलाद की निगाह के सामने होती है लैकिन बाप की मेहनते ओलाद की निगाहों से और ज Bluetooth होती है लहाजा हमारे दिल में वो फिलिंग नहीं आती है बाप के लिए एक मापा पसीना तो हमें दिखाई देता है की छन में लेकिन हमारा बाप कितने पसीने बहाता है अपने उलाद की बखा के लिए वो हम फील नहीं करते लिएज हम महसूस करें कि आज जिस मकाम पर भी हैं वो हमारे बाप की वज़ा से है खुद हमारे चौते हैं अपने अंदर कोई नेकी पाओ तो उस वक्त अपने बाप के हक में दुआ करो कि अगर वो नहोते तो तुम नहोते तो हम जो कुछ भी है अजिसाने के रामी वो बाप के लिए यह बाप का किरदार है मौलाई काइनाद जनाब खंबर को लेकर गए और दो लिबास खरीदा आप देखें कि मैंने ये जुमला कहा था था ना कि अली ने अपने अलाद को अलाद अपने गुलाम को गुलाम नहीं समझा अलाद की तरह पाला है एक बाप का किरदार पेश किया है जब दो लिबास लिए तो जो अच्छा लिबास था वो खंबर को दिया जो मामूली लिबास था वो खुद लिया हम क्या करते हैं जो हमारे हेलपर्स होते हैं जो हमारे वर्कर्स होते हैं जो हमारे मातहत होते हैं अगर कभी एद बखरीद उन्हें कुछ देना भी होना तो दुकान पे जाकर सबसे पहले बोलते हैं कि भाई देने लेने वाला है यह पहले ही बता देते हैं कि देने वाला है उसी हिसाब से दिखाना है और उसके बाद जब अपने बच्चों के शॉपिंग करते हैं तो फिर मौर में जाकर ब्रैंड होना चाहिए और अपने वर्कर्स के लिए, अपने हेलपर्स के लिए, अपने नीचे वालों के लिए ये बस यूँ ही खरीटने, लेकिन सलाम हो मेरा मौला काइनात के शान के उपर जब दो लिबास खरीदे तो जो महंगा लिबास था वो खंबर को दिया, जो मामूली लिबास था वो खुद पहना और उसके बाद जब जनाद खंबर ने कहा ना कि मौला ये आप पहने, आप मौला हैं, आप एमाम हैं, मैं तो खुलाम हूँ तो इसाने के नामी बड़े दुनिया में बड़े देने वाले हैं बड़े चैरिटी करने वाले हैं बड़े डोनेशन देने वाले हैं बड़े लोग हैं जो लोगों को मदद करते हैं लेकिन मैं कहती हूं कि जितने भी लोग दें लेकिन देने का अंदाज यह है कि स्टेटस का फर्ख बर्खरार रहता है अमीर अगर किसी गरीब को देता है तो गरीब समझ कर देता है अली ने इस फर्ख को मिटा दिया किस तरीके से अली सामने वाले की इज़ते नफस को बचा रहे है मेरे मुला ने ये नहीं कहा कि खंबर तुम गरीब हो मेरे मुला ने कैसे खंबर की इज़ते नफस को बचाया है कि खंबर तुम जवान हो ये तुम्हारे पहनने औरने के दिन है तुम पहनो मैं इस अमर में पहन के क्या करूंगा सलवात पर ये बर मुहम्मद वाले मुहम्मद पर अली ने फर्फ को मिटा दिया वो मशूर वाक है मुला काइनात का वोसे एक जुम्हारे की याद दिलाती चलूं कि जब मुला को दफन करने के बाद मामे हसन और हुसेन आ रहे थे ना तो खराबे में जो फखीर बैठा हुआ था तीन दिन से खाना नहीं मिला रो रहे और जब मामे हसन उसे खरीब गए और पूछा कि क्यों रोते हूँ कहा तीन दिन हो गया एक मेरा मौसिन था वो आता था और मेरे पहलू में बैठकर मुझे खाना खिलाता था तो मौला हसन ने पूछा कि उसका नाम होगा क्या नाम था उस फखिर ने का कि नहीं मैंने उससे बारहा पूछा कि भाई अपना नाम तो बता उसने बस यही कहा कि नाम जानकर क्या करोगे बस यह समझ लो कि एक गरीब है जो एक गरीब के पहलू में बैठा है اللہ اکبر جو حاکمِ کوفہ ہو جو مالکِ کائنات ہو جو امیرِ کائنات ہو وہ یہ کہتا تھا کہ ایک فقیر ہے جو ایک فقیر کے پہلو میں بیٹھا ہے اس طریقے سے ان کا کردار وہ ہے کہ دل میں عشق پیدا ہو جائے انسان کے لیکن عزیزانِ گرامی جہاں عاشقوں کی تعداد ہے وہاں ان کے دشمنوں کی تعداد بھی کم نہیں ہے وہاں ان پر ظلم کرنے والوں کی تعداد بھی کم نہیں ہے ان پر ظلم اس طریقے سے کیا گیا اور کرنے والے کون تھے یہ بھی تو آپ دیکھیں ان پر جو ظلم کر رہے تھے وہ کون تھے عزیزانِ گرامی تاریخِ اسلام کے کچھ باب اتنے سیاہ ہے اتنے بلیک ہے یقین کریں ہم کسی دوسرے مذہب بالوں کو فیس نہیں کر پاتے جب ہم بتاتے ہیں نا محرم میں لوگ ہم سے سوال کرتے ہیں نا دوسری قومیں ہم سے پوچھتی ہیں ہم ایسے سماج میں رہ رہے ہیں جہاں پہ ہمارے چاروں طرف ہر طرح کے لوگ ہیں لوگ ہم سے سوال کرتے ہیں کہ کیا ہوا تھا کربلا میں نواز سے رسول قتل کر دیا گیا تو لوگ پوچھتے ہیں کہ کس نے قتل کیا کیا ہندووں نے مارا سمجھ میں نہیں آتا کیا کہیں امام حسین کو ہندووں نے نہیں مارا حسین کو عیسائیوں نے نہیں مارا نواز سے رسول کو مسلمانوں نے مارا جو مسلمان کلمہ پڑھتے تھے نا نبی کا نبی کے نواز سے بہت لمبا فاصلہ نہیں ہے نبی کے نوازے کو نوازے رسول کو نبی کے کلمہ پڑھنے والوں نے قتل کیا عزانِ گرامی کیا تماشا ہوا اسلام کی تخدیر کے ساتھ قتل شبیر ہوئے ناوے تکبیر کے ساتھ اللہ اکمر کی صدایں بھی بلندتیں حسین کے گلے پہ خنجر بھی چل رہا ہے حسین کے کوئی قتل بھی کر رہے ہیں اور یہ بھی کہہ رہے ہیں جلدی قرآن نمازِ آسرِ خضا ہونے والی ہے عجیب ظلم ہے عجیب ظلم ہے عجیب دشمنی ہے عجیب عدامت ہے یہ کیسا جلے رسالت ادا کیا ہے رسول کی امت نے یہ کیسا جلے رسالت یا رسول کے کلمہ گونے کہ نمازِ رسول کو تین دن کا موقع اور کیا سا شہید کیا عزیزانِ گرامی آج وہ غم کی تاریخ ہے آج وہ خیامت کی تاریخ ہے کہ آج میرے مولا حسین کو اپنا مدینہ چھوڑنا پڑا وہ شہرِ مدینہ جہاں حسین کا بچپن گزرا ہو وہ شہرِ مدینہ جہاں کی گلیوں میں حسین دھارتے رہتے ہو وہ مدینہ حسین کے لیے محفوظ لگی تھا عزیزوں وطن کی محبت کیا ہوتی ہے آپ کو معلوم ہے وہ بچے جنہوں نے یہی پر پیدا ہوئے اور یہی پر بڑھے ہیں وہ شاید اس کو محسوس نہ کریں لیکن وہ لوگ جن کا وطن کہیں اور ہے عزیزانِ گرامی وطن کی محبت یہ ہے کہ جب انسان وطن سے دور ہوتا ہے نا وہ اپنا دل وطن میں چھوڑ آتا ہے دشمن کو بھی اللہ چھوڑائے نا وطن سے جانے وہی بل بل جو بھی چھڑ جائے جب ان سے وطن کی عجیب محبت ہے وہ وطن وہ گھر کہ جب انسان کا بسپر گزرا ہو وہ وطن کہ جب انبائی مہنوں کے ساتھ زندگی گزاری ہو اور سب تو سب عزیزوں صرف حسین سے مدینہ نہیں چھوٹ رہا غم تو یہ ہے کہ حسین سے صرف مدینہ کی گلیاں نہیں چھوٹ رہی صرف مدینہ کے درو دیوار نہیں چھوٹ رہے بلکہ حسین مان کا مزار چھوٹ رہے حسین کو نانا کے روزے سے جدا روما ہے عزیزوں یا پر اتنا بڑا مجمع ہے میں دعا کرتی ہوں پر وردگار سب کے والدین سلامت رہے لیکن جن کے نہیں ہے نا انہوں نے اس درد کو محسوس کیا ہے بڑا سخت ہوتا ہے جب انسان گھر میں جائے اور باباپ نہ نفائی دے اور ان سے ملنے کے لئے خبر پہ جانا بڑے بہت سخت ہوتا ہے والدین کی خبر پہ جانا لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ بلا شکون ملتا ہے جب ماں کی خبر پہ بیٹونا بلی تشکیل ہوتی ہے دلکھو یہ میرے ماں کی بنتی ہے اللہ نے حسین کی مظلومیاں ماں کا مزار چھوٹ رہا ہے نانا کا روزہ چھوٹ رہا ہے اور ایک فاطمہ صورہ جیسی بیٹی چھوٹ رہی ہے صاحبان اولاد مشریف فرمہے حدیث اولاد کی جنائیہ ساتھ ہی ہے اولاد گویاں ایسے اجیسے اپنا دل لکھائے کہ تو بڑا لگ ہو جائے اللہ رہے حسین کی بے بسی خدا کسی باپ کو اتماع بے بس نہ بنائے جناب فاطمہ صورہ تاریخ بتاتی ہے نا جب امام نے مدینہ چھوڑنے کا فیصلہ کیا مدینہ کی بی بی آنے لگی آنے کے بعد ایک سے ایک سے پوچھتی تھی شہزادی زینب سے پوچھتی تھی کہ بی بی آپ جائیں گی تو بی بی کہتی تھی کہ اب حسین جانے حسین کو خبر ہے امی لیلہ سے پوچھتی تھی تو امی لیلہ کہتی تھی آنکھا جانے امی رباب سے پوچھتی تھی تو امی رباب کہتی تھی آنکھا جانے لیکن جب فاطمہ صغرہ سے بی بیاں پوچھتی تھی نا تم جاؤگی بچے کہتی تھی जाँअँ जाएँ खिर जाएँ तुम है यकीन क्यों है तो समरा दे का मुझे इसलिए मुझे यकीन अथर पे अपने भाईब रिचञीन है पुज押 शुण हम भुछ हूं धन्था भधा जाड़ा तो आतिप पान जार जाड़ाई आतिप पॉर जार जाड़ा तो संगला जार जाड़ाई वजäh नतिप पॉर के भी को उति ओ स॑ लागव नोला… और समझा रहे हैं सोगरा नहीं जा रहे हैं सोगरा नहीं जा रही है एक मार जब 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 सोगरा को कामर हुई ना पुपी के खरीब आई हैं पुपी अम्मा आदो में जो लिया माबा आपके माज को रद लही कर दे एक पुपी अम्मा मुझे मिलने चलो अकेले घर में कैसा होगी जैनब भाई के खरीब भाई आगर कहा भाईया आप गवाँ है कि मैंने आप से आज तक कोई सवार नहीं किया वुसे हैं ने कहा मुझे पालू है कहे भाईया लेकिन आज एक सवार लेकर आई हूँ ए मेरा पांचा, ए सुखरा पॉसाओ लेदे चल्ओ शखरा एक भाजिय एले एन जोड़ा ये सपनाथा लेबाई किया अग्या तो मेरा जूआँ पόला नहीं के खराज़ेन게요 क्या सब्सक्राज़े मुझे सुखरा पॉस्टे एजनम का तुम्ने सुखरा को गरसी नहीदे का बीमीने पुचा की ओका एजनम मेरी सुखरा के इमा की शबीए और कर बला मेचादर एचिंदा एंगी एजनम मैं नहीं परदाश कर सकता के मेरी मा की शबीए कर बला से तुफा कूल फेज शबीए बेमक्न और चादर पिरे जीज़ान इगरामी जब खाफला तैयार हो गया एक एक गरसे निकल रहे आपने भी ये जबी पैसुश किया होगा जब कोई गर से चला जाए ना ऐसी फीरा निचा जाती है सब चले गए इस बार मौला हुसेंद ने कहा अकबर सुखरा से रुख से दूला ये सिंदा ना अकबर के चेरे का ना के बतल गया मुझे नहीं पता बात का हुक्म था बहर से मिलने आए कोडर में के सर्वे उसके पाई के साया सलामति रुख ये सिर अली एकबर आए सुखरा ने पाई गले में दादी ये अली एकबर ये पहले पारे जाएगी और उसके बात का अकबर मेरे दिल में बाहर मांता कि तरी शादी हूँ हर बेहर को शुख रेता है कि उसके बाई के सर्वे सेरा सुखरा ने का अकबर मैं तो या हूँ सर ते जब सेरा सुखर बूह ना जाना अकबर अपनी बालात में वे खाबर पहला ना जबार ने का अकबर की जबाली का तो खौल में बिल गई पहला नाना के रोजे पर आया वे आगरी रोजे के लिए आगर अपने को नाना के रोजे पर गिराया नाना ए नाना खुदा आफिर, ए नाना हुसें आखरी रखसत के लिए आया थे, ए नाना खुछ तो यही थी, के पूरी जिंदगी आपके खबर की मुझा बरे किरू, लेकिन ए नाना आपके उम्मत अपरे रहे देती, उसें नाना के खबर से उठे, नाना के रोजे से उठे, भाई हसन की खबर पहुचे, texting की खबर से उठे, खुसेन मां के मजार पे जा रही है मां का मजबख पए ऐलादों का मजबख पए आफ जानती रहाμαι मां की adv chat क्या होती है हुसेन मदीना चोब रहे तो नाना के रोजे पर भी गए हसंद की इस कबर पर भी गए मां के मजार पर भी गए लेकिन मकाफिल कहते हैं कि जब हुसेद नाना के रोजे पर जा रहे थे तो हुसेद चल कर जा रहे थे जब हुसेद हसन की कब्र पे गए तो हुसेद चल कर गए लेकिन मकाफिल ने आगे जुम्ला लिखा जैंजरा अंग Glue कि अंग कीते झाला ए नग घराओ फड़ा जां इस चीर थी भॉण चाल इंग उर्ण के बन dedicह जिले का लग押 आंग कीती है छी worldview ए म एर लोग टोन व्हाद एपाँ पसे नपफ़ितना जो ओता है एपाँ पबस नपफ़ितना झाल झाल जब मदीने से चला खाबडा कर बोबला ठाए सुग्रा के लबों पर नौहा ले चलो बाबा मुझे ले चलो बाबा अपने हमरा हसुए खर्मों बना ले चलो बाबा मुझे ले चलो बाबा आपकी आज दिलो रोके में बल जाओंगी बाबा अद्बर की दस मुझे नहीं भाओंगी मेरी सासो का भरो सादरा ले चलो बाबा मुझे ले चलो बाबा ले चलो बाबा मुझे ले चलो बाबा काफले वाल को खानी भी पिलाओंगी मैं अपनी आभोश में असदर को सुनाओंगी मैं बाबा आपकी से भादा है मेरा ले चलो बाबा मुझे ले चलो बाबा ये चलो बाबा, मुझे ले चलो आगा मेरे कादों में जो आवाज असा आएगी मेरे अक्बर की मुझे न्यार बहुत आएगी भाई की म्याद नबन चाए गजा ले चलो बाबा, मुझे ले चलो बाबा ले चलो बाबा, मुझे ले चलो बाबा ले चलो बाबा, मुझे ले चलो बाबा तेसे अक्बर क्या बिनाईद गुसारूंगी मैं कभी तुमको कभी अम्पो को बुकारूंगी मैं बापा ये आप से गाता है विरा ले चलो बाबा मुझे ले चलो बाबा ले चलो बाबा मुझे ले चलो बाबा ले चलो बाबा मुझे ले चलो बाबा दुपर कर मौबा होगी सफर देखो अपने आचल में छुपा लूँगी अदी असगरी को यू ना असगरी को करो मुझे से जुदा लेख चलो बाबा, मुझे लेख चलो बाबा लेख चलो बाबा, मुझे लेख चलो बाबा मेह फूसी काफिला है अबास जो जिन्दा है मेह फूसी काफिला है अबास जो जिन्दा है अभी दूरी कर्बला है अबी दूरी कर्बला है अबास जो जिन्दा है अबी दूरी कर्बला है अबास जिन्दा है इस नूरी कर्बला है नूरी अभारियों में नूरी सवारिया है नूरी सवारिया है, सर पर अलम कुला है, अब आस जो जिन्दा है, अभी दूरी कर बना है, अभी दूरी कर बना है, ना आस जो जिन्दा है, ना बेर मा के मजवा, हटी हटी के बुसरता, पेरे में बावा खाके, क्या हो रहा है रस्ता, क्या शाज दब जबा है, क्या शाज दब जबा है, अभास जो जिन्दा है, अभी दूरी कर बना है, अभी दूरी कर बना है, अभास जो जिन्दा है, अभास जैसा भाई शाए, भास जो जो जिन्दा है, अभी दूरी कर बना है, अभी दूरी कर बना है, कर्बला है, अभी दूरी कर्बला है, अब आस जो जिन्दा है, हया की मल्का, फुल सूम अरुपया, लेला रबाद पीसा, कुबरा, सकीना पीसा, कुबरा, सकीना पीसा, हर दी बीमारी ना है, हर दी बीमारी ना है, अभी दूरी कर्बला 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 है, अभास जो जिन्दा है ये असिगन से केलती है फुश्रे मौत सकीना जब चाहती है सोना है बाबा जाका सीना बाबा जाका सीना गम से ना आशिना है अबास जो जिन्दा है अबी दूरे कर्बला है अबास जो जिन्दा है में पूस काप पिला है में पूस काप पिला है अबास जो जिन्दा है है यास Webb में है लो जम एबास सके द Sadhguru अबास बास से जोरे मार आश जो जो जुश्रे में है में इड थोतर आश सीना, अबास जो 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 जुो जो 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 और म्या गास सोना है वम इन लगगाष का म कह दो जो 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 जो84 oxid दो आश